स्वागत है आपका Abhi classes डाउट्स में। और आपका प्रश्न है कि खनिज और अयस्क में क्या अंतर है, यानी अंतर स्पष्ट करें। देखिए पूरा वीडियो देखिए और आप पहले समझिए कि कैसे लिखना है, ठीक है ना। तब आपको समझ में आएगा कि परीक्षा में अंतर वाले सवाल कैसे लिखे जाते हैं और कितना अंतर लिखना होता है। तो देखिए पहले तो आपको ऐसे करके बना लेना है कॉपी में चार्ट, ठीक है ना। और एक तरफ आपको खनिज के बारे में लिखना है और एक तरफ आपको अयस्क के बारे में लिखना है। अब आपको समझ में आ गया कैसे लिखना है। अगर आपसे खनिज और अयस्क में अंतर दो नंबर का पूछेगा तो आपको केवल दो अंतर लिखना है, और अगर आपसे परीक्षा में तीन नंबर का प्रश्न पूछेगा तो आपको तीन अंतर लिखना है। ओके, अब आपको समझ में आ गया कि कैसे अंतर लिखा जाता है। अब आइए अंतर को पढ़ते हैं। सबसे पहले खनिज, सभी खने खनिज अयस्क नहीं है, लेकिन अयस्क में क्या लिखेंगे, सभी अयस्क खनिज है। ये हो गया पहला अंतर। दूसरा अंतर सुनिए, सभी खनिजों से धातुओं का निष्कर्षण नहीं हो सकता है। दूसरा लिखेंगे कि सभी अयस्कों से धातुओं का निष्कर्षण हो सकता है। तीसरा सुनिए, भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व या यौगिक को खनिज कहते हैं। तीसरा सुनिए, वह खनिज जिसमें धातुएं आसानी से तथा कम खर्च में प्राप्त की जा सकती है उसे अयस्क कहते हैं। तो इस प्रकार से ये हो गया खनिज और अयस्क में अंतर। और मैंने आपको बता दिया कि अगर आपसे परीक्षा में दो नंबर का प्रश्न पूछा गया है तो केवल आपको दो अंतर लिखना है, और अगर आपसे परीक्षा में तीन नंबर का पूछा जाएगा तो आपको तीनों अंतर लिखना है। अब कई लोग बोलेंगे सर अगर एक नंबर का प्रश्न रहेगा तब तब आपको केवल लास्ट वाला एक ठो लिखना है, ऊपर वाला नहीं बल्कि लास्ट वाला एक ठो लिखना है अगर आपसे परीक्षा में एक नंबर के लिए पूछा जाएगा तो। तो उम्मीद है आपको ये पूरा बेहतर समझ में आ गया होगा। ऐसे ही मैं समझा समझा करके क्वेश्चन आंसर आपके लिए अपलोड करता हूँ और क्लास टेंथ का साइंस का जो क्वेश्चन आंसर है वो मैं अपलोड कर रहा हूं ताकि आपके बोर्ड परीक्षा की तैयारी बेहतर हो सके। और इसके लिए प्लेलिस्ट भी बना दिया हूं चैप्टर बाय चैप्टर, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। जल्द ही मैं आपको साइंस के सभी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर अवेलेबल करा दूंगा। जिस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर नहीं है मैं उसको बना रहा हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।